हलो दोस्तों हमारे वीडियो चैनल पे आपका स्वागत है आज हम हाजी रहें नए वीडियो के साथ जिसमें हम आपको बताने वाले हैं HBAC duct के बारे में, duct में कौन-कौन से fitting होते हैं, क्या-क्या use होता है, कैसे work करता है इसके बारे में हम आपको वीडियो में details में बताएंगे, वीडियो के बारे में knowledge है तो वीडियो इसकीप कर सकते हैं, नई knowledge या तो वीडियो को अन तक देखिए, आपको जरूर कुछ जाने सीखने के लिए मिलेगा दोस्तो आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे हमारे आने वाले पड़ते एक वीडियो का notification आपको मिलता रहेगा आए दोस्तो हम वीडियो को start करते हैं पहला है दोस्तो यूनिफिक्स उसके बाद है रड ौर रॉड और यूनिफिक्स डिफ्रेंट साइज में आता है शिक्स का आता है टे óसिक्सका 8 सं में ईट 17 का 14 यह दोनों मतलब upset दिफ़रन डिफ़रन साइज मे आता है जैसे आपको यूज करना है वेसे आप पर सकते तो अंगल L Continun में अगर आता है concept को करने क लिए यूज करते हैं उसके बाद रखनी को करने के लिए घौक देत करने के लिए और बेच में बाहर नहीं है उसमें भोम का स्कित भी आता है जो डिर कलेंट में युज होता है और ऐख यह चीले मिट कर दो exactamente करनेे के बादि सी किलिट और ये स्क्रीम muss अलब यह हम ज्यादा स्कारी सम्य विवाद ब्रमें के लीड हो है कि पika आउसर इसमें थेखने के लिए जोसे करना है कि आपके इसमें च क्रेदा वायो नहीं चाकता हitute सत्ynen उसके वाथ दोस्तों आता है और अखिड़ लगा औरो के लिए क्लेक्ड किया जाता है थो हम अंदर में कुछ फरसा है बाद दोस्तों कमआई और देखने के लिए हम लोग डक्ट और का यूज करते हैं उसके बाद दोस्तों इसमें आता है अल्मुनियम टेप ज्यादा तर पी आई डप्ट में यूज होता है दोस्तों उसके बाद आता है बलेक टेप या लाइनर टेप इसमें जी आई डप्ट में लाइनर करते हैं अंदर से या बाहर से लाइनर करते हैं तो विल्ट में एक होता है सूकहा लेर सु है सबसुलिक निकाल ना है कि गोर्णी दूसरा जगह में भीजों करने के लिए दो հसक सबंसुला कर सकते हैं या इस समय का टेंगर के यह इसके लिए ग्ररे upgraded ये ये पार मिवासिया द्री में, से हम डक्ट का साइज चैंज कर सकते हैं यह सो जरूरत रहेगा इसके लिए रेडूसर का यूज कर सकते हैं कि इसके बाद दोस्ते होता है यह पता है भलता है Tudo यो इसमें हम इस्ट्र डॉके पेलाइट कर सकते हैं ब्रांच के थुरूर इसको दोस्तो होता है T विथ रेडिूसर इसमें T के साथ में रेडिूसर भी होता है जो direction को भी change करेगा और duct के size को भी change करता है इसको T विथ रेडिूसर बोलते हैं दोस्त इसके बाद आता है दोस्तो flexible duct connector इसके माध्यम से हम unit और duct को connect करते हैं जिससे unit का vibration duct में न आजाए इसके लिए भी use करते हैं और कहीं कहीं duct में भी use करते हैं flexible का जिधर column होता है became joint रहेगा, beam में joint रहेगा, gap रहेगा, वो जगह में भी हम flexible का use करते हैं duct को joint करनेके लिए दोस्तो behavior उसके बाद दोस्तो आता हैक ड奇क्ट अंगल डोस्तों . इसका कव्ड हम लिनांट को नट भोल्ट से टाइट करने के लिए गš्ड का करते हैं तो मेंड समीज़ व्याइज़ में हम फैर्टिंग के बारे में बताएंगा को ड्राइंग कैसे देखना है ड्राइन नहीं मालूम है देखने के लिए कैसे देखना है कैसे वर्क करना है इसके बारे में हम डिटेल्स में बताएंगे वीडियो अन तक देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद